दरभंगा एयरपोर्ट को सुविधाओं से लैस और सुरक्षित करने के लिए Patna में एक अन्य मार्ग स्थित अपने आवास पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हाई लेवल मीटिंग की। इस दौरान सीएम के समक्ष दरभंगा एयरपोर्ट के विकास से संबंधित प्रेजेंटेशन दिया गया। मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने इसकी विस्तृत जानकारी दी। इस बैठक में सीएम नीतीश ने कहा कि दरभंगा एयरपोर्ट को विकसित करने के संबंध में जो भी जानकारी दी गई है, उसे लेकर एयरपोर्ट अथॉरिटी और इंडियन एयरफोर्स से बात कर सहमति बना ले। दरभंगा एयरपोर्ट उत्तर बिहार सहित उस पूरे क्षेत्र के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। आपको बता दें कि दरभंगा एयरपोर्ट का शिलान्यास वर्ष 2018 में हुआ था। इस हवाई अड्डे का नामकरण महाकवि मैथिल कोकिल विद्यापति के नाम पर होगा, जिसे विधानसभा से पारित किया जा चुका है। वहीं सीएम ने सुरक्षा के दृष्टिकोण से एयरपोर्ट की चारदीवारी को ऊंचा करने के साथ विमानों की संख्या में बढ़ोतरी की बात भी कही है। झारखंड में स्वास्थ्य विभाग और सरकार की लापरवाही के कारण बड़ी संख्या में युवा एड्स जैसे जानलेवा बीमारी के घेरे में आ रहे हैं, लेकिन इसके रोकथाम को लेकर कोई माकूल व्यवस्था नहीं की जा रही। एक स्वयंसेवी संस्था के पदाधिकारी के मुताबिक जिले के गढ़वा में 700 सेक्स वर्करों द्वारा खुले रूप से युवाओं में एड्स बांटा जा रहा है। हैरान कर देने वाली बात यह है कि इनमें 12 से अधिक लोग एड्स से पीड़ित हैं। इस हालात पर जब सिविल सर्जन से बात की गई तो उन्होंने इसे गंभीर बताकर मामले को रफा दफा करने की कोशिश भी की है।
हर एरिया में पीयर एजुकेटर को चुन लिए हैं सर। उन लोग बताती है कि यहाँ पे इतना महिलाएँ काम करती हैं। तो उन लोग के बीच में एक प्रोग्राम रखते हैं कि कहाँ पे इसका मीटिंग होना चाहिए। खुला जगह में हम लोग नहीं करते हैं इसको, कहीं पे करते हैं तो रहता है रूम में, वहीं पे जा कर के बताते हैं। वो महिला लोग के पास पहले जा कर के डायरेक्ट नहीं बोलते हैं हम लोग। शुरू में ऐसे पूछते पूछते बस स्वास्थ्य के बारे में जाते हैं, बताते हैं, उसके बाद खुद उन लोग अपने।
राजधानी Patna स्थित Patna साहिब गुरुद्वारा में शनिवार को देर रात पार्किंग में खड़ी बस में अचानक आग लगने से अफरा तफरी का माहौल हो गया। देखते ही देखते आग ने विकराल रूप धारण कर लिया। आग की लपटों को देख स्थानीय लोगों ने आग को बुझाने की कोशिश भी की और फायर यूनिट को इसकी सूचना दी। तस्वीर में अभी आप देख सकते हैं कि आग लगने के बाद किस तरह गुरुद्वारा परिसर पार्किंग स्थल पर अफरा तफरी मची हुई है। फायर यूनिट की टीम ने घंटों मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट बताई जा रही है।